हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सभी का चैनल पर स्वागत है। यदि आप अपने काम की कोई भी चीज़ अमेजन से खरीदना चाहते हैं तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर खरीद सकते हैं। आज शुरू करते हैं। कमलनाथ सरकार किसानों और आम जनता तथा युवाओं पर मेहरबान हो रही है। लोकसभा चुनाव से पहले उन्होंने हर वर्ग को साधा है। कल के कैबिनेट में जो प्रस्ताव पारित हुए हैं उसके बारे में आज चर्चा करेंगे ताकि आपको इस जानकारी से लाभ मिले और आप इसका लाभ उठा सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज आपके काम की खबर। कमलनाथ सरकार बेरोजगारों तथा किसानों पर हुई मेहरबान, युवाओं को काम के साथ स्वरोजगार के लिए लोन भी देगी सरकार। जानते हैं पूरी योजना विस्तार से। यदि आपको योजना या अपडेट अच्छा लगे तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब चैनल More Creative को इसी प्रकार की खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि सभी के पास ये जानकारी जाए और वे इस जानकारी का लाभ उठा सकें। गरीब, किसान और युवा पर मेहरबान कमलनाथ सरकार लोकसभा चुनाव से पहले हर वर्ग को साधा। मीटिंग में चार अहम फैसले हुए। कल कैबिनेट में मीटिंग हुई थी सात जनवरी 2019 को। उसमें क्या-क्या हुआ है हम देखते हैं, जिसके अंतर्गत 21 से 30 वर्ष के बेरोजगार युवाओं को काम दिया जाएगा। किसानों को प्रति हार्स पावर सात सौ रुपये दिए जाएंगे। बासठ लाख लोगों को सौ रुपये में सौ यूनिट बिजली दी जाएगी और सामाजिक सुरक्षा पेंशन में पहले कम मिलता था लेकिन अब उसको बढ़ाकर छः सौ रुपया कर दिया गया है। इन सभी चारों योजनाओं को विस्तार से देखते हैं। पहली है युवाओं के लिए। योजना में शहरी युवाओं को वर्ष में सौ दिन के रोजगार की गारंटी दी गई है। योजना का लाभ इक्कीस से तीस वर्ष आयु समूह के ऐसे शहरी युवा ले सकेंगे जिनकी आय अधिकतम दो लाख रुपए वार्षिक हो। ध्यान रहे, आपकी यदि आय वार्षिक दो लाख रुपए है और आपकी उम्र इक्कीस से तीस वर्ष तक है तभी आप इस योजना में पंजीकरण कराइएगा। युवाओं को प्रति माह चार हजार रुपये स्टाइपेंड प्रदान किया जाएगा। योजना की नोडल एजेंसी नगरीय निकाय होंगे। मतलब ये जो अधिकारी होंगे ये नगरीय निकाय के अधिकारी होंगे, इन्हीं के पास सारी जानकारी रहेगी। इस योजना के लिए पंजीयन की प्रक्रिया नगरीय निकायों में 10 फरवरी 2019 से शुरू होगी। प्रदेश के छः लाख पचास हजार युवा को योजना में प्रशिक्षण दिया जाएगा। योजना क्रियान्वयन पर लगभग साढ़े सात सौ करोड़ रुपए का वित्तीय भार आएगा। ठीक है, ये हो गई युवाओं के लिए। और उन्होंने कहा है मध्य प्रदेश सरकार की कैबिनेट ने।
इस योजना को जो नाम दिया है वह है युवा स्वाभिमान योजना, ठीक है। इसमें सौ दिन के काम के एवज में कुल तेरह हजार रुपये का मानदेय भी दिया जाएगा। मतलब चार हजार रुपये सौ दिन के हिसाब से अगर आप कैलकुलेशन करते हो तो टोटल तेरह हजार रुपये वार्षिक होता है। उसके बाद हम देखेंगे सामाजिक सुरक्षा पेंशन। मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश शासन की समग्र सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना में वृद्धजन, दिव्यांगजन, परियोक्ताओं, कल्याणियों, अविवाहित महिलाओं, कन्या अभिभावकों, वृद्धाश्रम में निवासरत सभी अतःवासियों के लिए पेंशन योजनाओं में पात्रता अनुसार तीन सौ से पाँच सौ रुपये में वृद्धि कर छः सौ रुपये प्रति माह प्रति हितग्राही के मान से करने का अनुमोदन किया है। पहले यह राशि तीन सौ रुपये या फिर पाँच सौ रुपये मिलती थी कैटेगरी वाइज, लेकिन अब इसको बढ़ाकर छः सौ रुपया प्रति माह कर दिया है, ठीक है। इसमें बहुत सारे लोग आएंगे। कौन कौन से आएंगे? वृद्धजन भी आएंगे, दिव्यांगजन भी आएंगे, परियोक्ता जन मतलब जो दूसरे के ऊपर आश्रित है वो भी आएंगे, कल्याणियाँ मतलब जो महिलाएं हैं कल्याण का काम कर रही हैं, जो विधवा महिलाएं वो भी आएंगी, कन्या अभिभावक मतलब सिंगल गर्ल चाइल्ड उनको भी ये योजना का लाभ मिलेगा, वृद्धाश्रम में जो रहते हैं उनको भी ये योजना का लाभ मिलेगा। इस प्रकार से काफ़ी लोगों को जितने भी दूसरों पे आश्रित है ना, उनको सबको ये पेंशन मिलेगी और वो पेंशन प्रति माह छः सौ रुपये मिलेगी, ठीक है। इससे प्रदेश के चालीस लाख सैंतीस हजार पाँच सौ तिरपन से अधिक वृद्ध, कल्याणी, परित्यक्ता, अविवाहित और दिव्यांग हितग्राहियों को लाभ होगा। ये भी बहुत अच्छी योजना है। थोड़ा थोड़ा करके अगर आप मंथली थोड़ा किसी को देते हो तो उनका जो दिन है या महीना अच्छे से गुजर चलता है। अब हम देखेंगे आम जनता के लिए उन्होंने क्या किया है। आम जनता के लिए उन्होंने योजना लॉन्च की है इंदिरा गृह ज्योति योजना। इसके अंतर्गत आपको बिजली, क्या कहा है उन्होंने, देखते हैं। वचन पत्र के अनुसार प्रदेश में घरेलू विद्युत उपभोक्ताओं के लिए इंदिरा गृह ज्योति योजना प्रारंभ होगी। वर्तमान में लागू सरल बिजली स्कीम को इसमें समाहित किया जाएगा। योजना में उपभोक्ताओं को 100 यूनिट तक की खपत पर अधिकतम 100 रुपये का बिल दिया जाएगा। यदि आप 100 रुपये की बिजली जलाते हैं तो आपको 100 रुपये का ही बिल दिया जाएगा। अंतर की राशि राज्य शासन द्वारा वितरण कंपनियों को सब्सिडी के रूप में दी जाएगी। आप सोचोगे सौ रुपये में सौ रुपये कैसा, क्योंकि जो बिजली पर यूनिट का रेट ज़्यादा है। अगर आप सौ रुपये की बिजली खर्च करते हो तो आपका जो बिल बनता है वो ज़्यादा का बनता है, लेकिन सरकार ने कैलकुलेट किया है कि सौ यूनिट पर सौ रुपया ही, ठीक है। तो ये भी अच्छा फ़ायदा है।
हितग्राही उपभोक्ताओं द्वारा किसी माह में 100 यूनिट से अधिक बिजली खपत पर मात्र अधिक यूनिटों के लिए टेरिफ में निर्धारित दर के अनुसार बिल दिए जाएंगे। अर्थात यदि आपने किसी महीने 100 यूनिट से ज़्यादा जला दिए तो जो ज़्यादा यूनिट रहेगा उसको भी टेरिफ के हिसाब से आपको बिल आएगा, मतलब उसमें भी कुछ सरकार संशोधन करेगी। ठीक है, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन कर रहे घरेलू सरल उपभोक्ताओं को इंदिरा गृह ज्योति योजना का लाभ मिलेगा तथा वर्तमान में प्राप्त होने वाली ऊर्जा और ईंधन प्रभार की छूट भी जारी रहेगी। इस योजना को मार्च की बिलिंग साइकिल से लागू होगी। मतलब मार्च यानी अप्रैल और मई में लोकसभा चुनाव है और मार्च से ये योजना चालू हो जाएगी। ये भी अच्छी योजना है, सरकार ने आम जनता को भी साधा है। ठीक है, मतलब घरेलू उपयोग में आने वाली जो बिजली है उसको भी साधा है। अब हम बात करते हैं किसानों के लिए क्या किया है। किसानों के लिए उन्होंने एक स्कीम चालू करने वाली है, इंदिरा किसान ज्योति योजना। इसके अंतर्गत क्या कहा है उन्होंने, वचन पत्र के अनुसार प्रदेश के 10 हार्स पावर तक के कृषि उपभोक्ताओं के विद्युत बिल की राशि को आधा करने के संबंध में इंदिरा किसान ज्योति योजना लागू की है। ठीक है, योजना अप्रैल 2019 से लागू होगी। मतलब आप 10 हार्स पावर तक का यदि पंप चलाते हैं तो उसमें जो आपका बिल आएगा उस बिल की राशि को आधा करेगी सरकार, और यह योजना अप्रैल 2019 से चालू होगी। पहली योजना जो युवाओं के लिए थी वो फरवरी 10 से चालू हो रही है, और जनता के लिए जो बिल का काम है सौ रुपये पर सौ यूनिट वो मार्च में चालू होगी। और किसानों के लिए जो हार्स पावर में आपको बिल की कटौती होगी वह अप्रैल से चालू होगी। मतलब मंथली वाइज सारी योजनाएं लोकसभा चुनाव के पहले सभी चालू हो जाएंगी। इसमें देखते हैं, योजना में प्रदेश के 10 हार्स पावर से अधिक के फ्लैट रेट स्थायी कृषि पंप कनेक्शनों को वर्तमान में लिए जा रहे चौदह सौ रुपये प्रति हार्स पावर प्रति वर्ष की दर से एवं 10 हार्स पावर तक के स्थायी कृषि पंप कनेक्शनों को सात सौ रुपये प्रति हार्स पावर प्रति वर्ष की दर से विद्युत प्रदाय की जाएगी। मतलब आपका यदि चौदह सौ रुपये प्रति हार्स पावर की दर से जो भी लागत आती है एक वर्ष में, उसको सीधा आधा कर दिया जाएगा, मतलब आपको सात सौ रुपये का लाभ होगा। ठीक है, अंतर की राशि राज्य शासन द्वारा वितरण कंपनी को सब्सिडी के रूप में दी जाएगी।
योजना में 10 हार्स पावर तक के मीटर युक्त स्थायी और अस्थायी कृषि पंप उपभोक्ताओं द्वारा वर्तमान में देय ऊर्जा प्रभार की दर में 50 प्रतिशत की रियायत देते हुए निर्धारित दर से अंतर की राशि का भुगतान राज्य शासन द्वारा वितरण कंपनी को अतिरिक्त सब्सिडी के रूप में किया जाएगा। मतलब बिजली विभाग को शासन पैसा देगा और आपको उस पैसे में छूट देगा, वो भी 50 परसेंट छूट। ठीक है, ये हो गया किसानों के लिए। अब हम देखते हैं उन्होंने युवाओं के लिए, जो युवा बेरोजगार हैं उनके लिए स्वरोजगार योजना अंतर्गत एक स्कीम चालू की है। हालांकि ये स्कीम पहले भी चल रही थी, लेकिन इस पे और अपने कैबिनेट में अमली जामा पहनाया है। क्या कहा है इसमें देख लेते हैं। शहरी समृद्धि उत्सव अंतर्गत शहरी गरीब व्यक्तियों को मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना अंतर्गत दो लाख रुपए तक की ऋण राशि और मुख्यमंत्री आर्थिक कल्याण योजना के अंतर्गत पचास हजार रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है, यदि आप किसी भी रोजगार के लिए पैसा उठाना चाहते हैं तो आपको दो लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा और आर्थिक कल्याण योजना अंतर्गत यदि आप पचास हज़ार तक का लोन लेना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा। संबंधित योग्य हित हितग्राहियों को नगरपालिका कार्यालय से निःशुल्क फार्म उपलब्ध कराए जा रहे हैं। यह जानकारी देते हुए नगरपालिका अध्यक्ष कैलाश परमार ने बताया कि संबंधित हितग्राही ये फॉर्म प्राप्त कर आगामी 20 फरवरी तक नगरपालिका कार्यालय में जमा करा सरकारी योजना का लाभ ले। मतलब ये किसी एक ज़िले में चालू हुआ है, आष्टा में, जो मध्य प्रदेश का एक जिला है। तो इसी प्रकार से ये पूरे प्रदेश के लिए है। आप जो भी इस योजना का लाभ लेना चाहता है या फिर इस योजना के लिए पात्र है, वो अपने नगर पालिका में जाएं और वहां से इसका फॉर्म लेकर के पूरी जानकारी ले लें और फॉर्म वहीं पर तुरंत जमा कर दें, तो आपको स्वरोजगार के अंतर्गत राशि मिल जाएगी। उसके बाद आप कोई भी धंधा खोल लें और अपनी गुजर बसर करें। तो इस प्रकार से चार अपडेट थे जो जनता, किसान, युवा, बेरोजगार सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण अपडेट थे, जो सात तारीख 2019 को कैबिनेट में पारित हुए हैं। तो आप सभी को इसका लाभ होगा। तो इस प्रकार से पूरा अपडेट था। यदि आपको अपडेट अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। तो मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।